नमस्कार दोस्तों, मैं मयूर सूर्यवंशी आपको ये बताना चाहता हूँ कि एंटी रैगिंग का फॉर्म कैसे भरना है और इसको भरना क्यों आवश्यक है। जब आप ग्रुप में आके इस पीडीएफ को देखेंगे जिसमें लिखा हुआ है मयूर सूर्यवंशी वाला फॉर्म, जब आप इसको खोलेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म का फॉर्मेट आ जाएगा। आपको पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा कि इस फॉर्म को कैसे भरना है। सबसे पहले आप अपनी पर्सनल डिटेल इसमें डाल दीजिएगा। पर्सनल डिटेल में आपका स्टूडेंट का फैमिली नेम, स्टूडेंट का मिडिल नेम, फर्स्ट नेम, इस प्रकार से आप इसको जब पूरा भर देंगे आपके एड्रेस के साथ में, then फिर आपके पेरेंट्स या गार्जियन की डिटेल इसमें आपको डालनी है, तो आप आपकी गार्जियन की डिटेल इसमें डाल दीजिएगा। ईमेल एड्रेस भी आपको इसमें कंपलसरी डालना है। Then फिर आपके पास कॉलेज डिटेल के बारे में इसमें जानकारी पूछी जाएगी। कॉलेज की बहुत सारी डिटेल इसमें आपको डालनी है और सभी के आगे स्टार लगा हुआ है, it means ये मैंडेटरी है, आपको डालनी ही डालनी है। ये आपको डालनी है, कंपलसरी है ये। कंपलसरी चीज़ों में आपको जैसे मध्य प्रदेश लिखना है, लॉ लिखना है, डॉक्टर केन के लॉ कॉलेज का नाम लिखना है, then Vikram university, yes पे क्लिक करके प्रिंसिपल को सिलेक्ट करना है, then doctor लगा के मैम का नाम लिखना है, then female select करके कॉलेज का फ़ोन नंबर। कॉलेज का फ़ोन नंबर अगर आपको नहीं पता हो तो रतलाम का कोड डाल लीजिएगा 07412267597। ये अपना कॉलेज का नंबर आपको आपके कॉलेज की फ़ाइल में मिल जाएगा। Then पास का पुलिस स्टेशन का नाम स्टेशन रोड डाल दीजिएगा। फिर आपको कॉलेज की डिटेल डालनी है। इसके बाद में आपको कोर्स डिटेल डालनी है। कोर्स डिटेल के अंदर आप क्या हैं, अंडर ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं। एलएलबी स्टूडेंट को as a post graduate deal किया जाता है, इसलिए आप अगर एलएलबी कर रहे हैं तो पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री डालें। अगर आप बीए एलएलबी कर रहे हैं तो अंडर ग्रेजुएट डिग्री डालें। Then इसके बाद आपके पास एक एप्लीकेशन नंबर होगा, वो डाल सकते हैं, या एनरोलमेंट नंबर हो ऑलरेडी आपके पास तो वो डाल सकते हैं। अगर आपके पास एनरोलमेंट नंबर नहीं है तो एप्लीकेशन नंबर डालें। आपके क्लास में नंबर ऑफ़ स्टूडेंट कितने हैं तो वो डाल दें, जैसे 120 है तो 120 डाल दें। कितने साल के कोर्स में आपने एडमिशन लिया है, 3 साल के, तो आप वो डाल दें। Then इसके बाद पिक्चर में आपको जो भी नंबर डल रहा हो वो डाल के नेक्स्ट कर दें। जैसे आप नेक्स्ट करेंगे तो आपको सेकंड पेज दिखाई देगा, आपको बहुत सारी लाइनें दिखाई देंगी, उन सभी के आगे चेक बॉक्स होगा। चेक बॉक्स पर टिक करके 1 2 3 4 5 टिक करके then आप इमेज के अंदर का नंबर डाल के सबमिट कर दें। सबमिट करने के बाद आपको एक इंक्वायरी फॉर्म खुलेगा और इस इंक्वायरी फॉर्म को कंपलसरी आपको फिल करना है, क्योंकि सभी के आगे स्टार लगा हुआ है, ठीक है, मैंडेटरी नहीं है, कंपलसरी है ये, तो इस पर आपको कंपलसरी डालना है। क्या आपके साथ कभी रैगिंग हुई है? तो नहीं हुई है तो कर दीजिए, हुई है तो कर दीजिए, यस नो यस नो में आपको जवाब देना है। फिर ये आपसे पूछेगा कि क्या आपको पता है national anti ragging helpline number क्या है, तो आप डाल दीजिएगा 1800 180 5522। ये नंबर आपको कहाँ से मिलेगा? तो सिंपल सा लॉजिक है, आपके यहाँ नीचे लिखा हुआ है 1800, ये नंबर आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा होगा, ऐसे डाल दीजिएगा। क्या आपके कॉलेज में कभी रैगिंग होती है, किस लेवल पे होती है?
होती है नहीं होती है वो सिलेक्ट कर दीजिएगा। Then picture पे सबमिट करके आप आगे बढ़ जाइएगा। जैसे आपने सबमिट किया तो आपके इसमें यहाँ लिखा हुआ आ जाएगा you are successfully registered with following details. अब इस पेज को आपको बैक नहीं करना है, आपको सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट लेना है। Then उसके बाद जो आपका ये नंबर बता रहा है, ये नंबर कौन सा वाला, ये वाला नंबर 14 वाला नंबर जो है 14 करके जो भी यहाँ से भी स्टार्ट होता है, इस नंबर को आपको कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद जब आप आगे बढ़ेंगे तो आप गो टू होम कर दीजिएगा। ये जो नीचे वाला चीज़ दिख रही है आपको, यहाँ पे आपको गो टू होम करना है। जब आप गो टू होम पे जाएंगे then इसके बाद आपका होम पेज खुल जाएगा। होम पेज खुलने के बाद जैसे आपके सामने पूरा होम पेज आ जाएगा, यहाँ पे आपको यहाँ पर जाना है। बहुत स्पष्ट चीज़ है, have you registered yourself and have not receive your undertaking. तो यहाँ पर ये जो चीज़ है आपके सामने दिखाई दे रही है, इसको मैंने गोले में कवर किया है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने एक फॉर्म फिर से खुलेगा। इसमें आपको आपका जनरल जनरल सी चीज़ें डालनी है, जैसे आपका रेफरेंस नंबर डालना है, आपका फ़ोन नंबर डालना है, आपकी ईमेल एड्रेस डालनी है। जैसे ही आपने आपका रेफरेंस नंबर डाला, फ़ोन नंबर डाला, ईमेल एड्रेस डाली, चेक बॉक्स पे क्लिक किया और आपने सबमिट किया, then आपके सामने एक पॉपअप आएगा। पॉपअप कुछ इस प्रकार का आएगा जैसे आपका पूरा पेज है मोबाइल का ही, और आपके पास जैसे पॉपअप आएगा यहाँ पे लिखा होगा your request undertaking email has been send successfully. आपको एक ईमेल आएगा, जिस किसी भी ईमेल पे आपने भेजा है उस पर ईमेल आएगा। अब आपका ईमेल खोलिएगा, सर्च पे जाइएगा, ईमेल के सर्च पे, और कोई सी भी एक चीज़ जो भी आपको सही लगे, जैसे आपको SUB type करना है तो सर्च में SUB type कर दीजिए, एंटी रैगिंग लिखना है तो एंटी रैगिंग लिख दीजिए। आपके सामने मेल खुल जाएगा। ये मेल आपको इस ईमेल से आया है एंटी रैगिंग के उससे, तो आप जब ये खोलेंगे तो आपको पूरा मेल आप पढ़ लीजिएगा। ख़ास बात इसकी है, इस मेल के अंदर आपके पास दो फॉर्म आएंगे। पहला आएगा आपका एफिडेविट पेरेंट का, then फिर एफिडेविट आएगा स्टूडेंट का। ये दोनों ही आपको कॉलेज में सिग्नेचर करके जमा कराने हैं। इनमें है क्या, जब आप इसको डिटेल से देखेंगे तो इसके अंदर पहला एक्नॉलेजमेंट आपके पेरेंट के लिए है, तो इसमें आपको डिक्लेयर टाइम डालना है और यहाँ वैल्यू साइन करके जमा करा देना है। सिंपल सा ऐसे ही आप ही के लिए है, साइन करके आपको कॉलेज में जमा करा देना है। ठीक है, किसी प्रकार की अगर कोई भी डाउट आता है, समस्या आती है, तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा और सभी स्टूडेंट के लिए करना अनिवार्य है। ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी पैसा नहीं लग रहा है। आप अपने मोबाइल के ऊपर जनरल से इन नियमों का पालन करते हुए जो मैंने आपको वीडियो में बताए हैं, फॉर्म फिलअप करके डाल सकते हैं। तो सभी से उम्मीद है कि आप सभी सकारात्मक सहयोग करेंगे और कॉलेज को ये फॉर्म जल्द से जल्द सबमिट करके दे देंगे। धन्यवाद।